किसान संगठन न्यूनितम समर्थन मूले यनी MSP के लिए कानूनी गरंटी और स्वामिनाथन आयोक की सिफारिशों को लागू करने समेथ अन्य मांगों को लेकर 13 फरवरी से एक बार फिर से आंदोलन करने जा रहे हैं किसानों के दिल्ली चलो मार्च के आवाहन पर किसान देश के अलग-अलग राज्यों से एक बार फिर से दिल्ली का रुख करने लगे हैं हाला कि सरकार ने किसानों को बाच्चीत के लिए 12 फरवरी का समय दिया है लेकिन खूफिया इंपुट के मद्नजर राजधानी दिल्ली को च्छावनी में तब्दील कर दिया गया है किसानों के दिल्ली कूच के मद्दे नजर सिंगू बॉर्डर पर पुलिस ने चौकसी बढ़ा दी है सिंगू बॉर्डर पर 16 कंपनिया तैनात होंगी जिसमें दिल्ली पुलिस और अर्ध सैनिक बल के 2500 से 3000 जबान तैनात रहेंगे रविवार तक यहां बड़ी तादाद में पुलिस बल पहुच चुका था बॉर्डर के आसपास दिल्ली की सीमा में बंद पड़े CCTV कैमरे भी सही कराए जा रहे हैं इसके अलावा अत्रिक्त कैमरे भी दिल्ली पुलिस की ओर से लगाए गए हैं आधा दर्जन से ज्यादा ड्रोन से भी सीमा क्षितर में निगरानी रखी जा रही है पता जा रहा है कि दिल्ली में होने वाले इस अंदोलन के लिए पंजाब, हर्याणा, राजिस्थान, उत्तर प्रदेश, केरल और करनाटक से 15-20,000 किसान लगबग, 5,000 ट्रेक्टरों के साथ दिल्ली आ सकते हैं इसके अलावा किसान, कारों, बाइक, मेट्रो, ट्रेन या फिर बस से भी दिल्ली आ सकते हैं इस अंदोलन के लिए किसान संगठन 100 से भी ज्यादा मीटिंग कर चुके हैं इसी तरह दिल्ली और हर्याणा के बीच की टिकरी बॉडर को सील किया गया है राजधानी दिल्ली से सटे हर्याणा के बहद्दुर गड़ में पुलिस नाकों पर तैनात पुलिस करमचारियों को उचित दिशन रिदेश भी एसपी की तरफ से दे दिये गए हैं इस्थानी लोगों को किसी तरह की परिचानी ना हो इसके लिए भी कुलिस हर संभ़ कोशिश कर रही है इन तमाम तैयारियों ने किसानों के पिछले आंदुलन की यादें ताज़ा कर दी हैं जब इन सक्त बंदोबस्त और अवरोधों को तोड़कर किसान दिल्ली में घुस गए थे और 26 जनवरी 2021 को राजधानी दिल्ली में भवाल हो गया था उस वक्त किसान लाल किले तक पहुँच गए थे इस बीच पुलिस के साथ उनकी जगा जगा भयंकर जड़ाप हुई थी ट्रैफिक पुलिस से मिली जानकारी के मताबिक सिंगू बॉर्डर पर सोमवार से ही कमर्शिल वीकल्स की आवाजाही को प्रतिबंदित कर दिया जाएगा वही मंगलवार को बॉर्डर पुरी तरह से सील कर दी जाएगी और सिंगू बॉर्डर से सभी प्रकार की गाड़ियों की आवाजाही पर रोग लग जाएगी गाजीपुर बॉर्डर, लोनी बॉर्डर, चिल्ला बॉर्डर, रजोकारी बॉर्डर, कापस हेडा बॉर्डर और कालिंदी कुंज, डी एंडी नौइडा बॉर्डर पर भी मंगलवार को इहतियातन कड़े सुरक्षा इंतजाम किये जाएंगे जिसकी वज़े से आम जनजीवन प्रभावित हो सकता है दिल्ली को यूपी हर्याना से जोडने वाली इंसीमाओं पर बड़े-बड़े कटीले तार, कंटेनर और भारी पुलिस तुरक्षा बलतैनात किया गया है पिछले आंदोलन में किसान 13 महीने दिल्ली के बौरडर पर डटे रहे थे इसलिए इस बार वैसे हालात ना बने इसका खास ख्याल रखा जा रहा है